तो साथियों, अब आगे हम नहरी जो बहुउद्देशीय परियोजना है उस पर चर्चा कंटिन्यू करते हैं। तो देखिएगा, हमारे पास में जो आपके सिलेबस में मेंशन कर रखा है, नहरों में इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट के बारे में बता रखा है और एक आपके वृद्ध सिंचाई परियोजना या वृद्ध परियोजना के बारे में बताया है। तो इंदिरा गांधी तो वैसे वृद्ध परियोजना है ही, इसके अलावा और कौन कौन सी नहरी बहुउद्देशीय परियोजना है उन पर भी हम चर्चा है वो चर्चा साथ साथ कर लेंगे ताकि आपका टॉपिक है वो टॉपिक कंबाइंडली कंप्लीट है वो यहाँ पर हो जाए। तो चलिए देखिएगा, नहरी बहुउद्देशीय परियोजना का मतलब क्या है, कोई भी नदी है उस नदी में से नहर निकाली गई है और उस नहर के जो पानी है उस पानी में बिजली उत्पादन का कार्य किया जा रहा हो, पेयजल का काम किया जा रहा हो, सिंचाई के लिए काम में लिया जा रहा हो, तो उस परियोजना को क्या बोला जाता है, नहरी बहुउद्देशीय परियोजना के रूप में जाना जाता है। तो एक ओवरव्यू मैं आपके सामने रखता हूं कौन कौन से हमारे पास में नहरी बहुउद्देशीय परियोजना के रूप में जानी जाती है, फिर हम आगे एक एक परियोजना के बारे में चर्चा और चर्चा करते हुए आगे चलेंगे। तो चलिए मित्रों, हमारे पास में देखिएगा नहरी बहुउद्देशीय परियोजना में कौन कौन सी परियोजना आपके समक्ष से आती है। मैप के माध्यम से एक थोड़ा सा ओवरव्यू है, ओवरव्यू आपके समक्ष में प्रस्तुत है, प्रस्तुत करता हुआ चलूंगा। तो देखिएगा भाई, सबसे पहले हमारे पास में यहां से एक नदी है, एक नदी निकलती है और इस नदी का आपको पता है नाम आता है यमुना नदी। कौन सी नदी भाई? यमुना नदी। और इस यमुना नदी, इस यमुना नदी के माध्यम से हमारे पास में दो जो कैनाल प्रोजेक्ट है वो कैनाल प्रोजेक्ट देखने को मिलता है। एक तो हमारे पास में इधर से ऊपर से आता है, एक तो इधर से, और एक हमारे इधर से नीचे से आता है, ठीक है। तो ऊपर से जो हमारे पास में प्रोजेक्ट आता है उसका तो नाम आता है गुड़गांव नहर। कौन सी नहर है भाई? गुड़गांव नहर। और इस गुड़गांव नहर को ही एक और नाम दिया जाता है यमुना नहर, यमुना नहर। मित्रों, ये राजस्थान और हरियाणा का संयुक्त प्रोजेक्ट है, हरियाणा और राजस्थान का। फिर ये नीचे वाली जो नहर आपको दिख रही है इसका नाम है भरतपुर नहर, भरतपुर नहर। और ये भरतपुर नहर है वो राजस्थान और यूपी के संयुक्त प्रोजेक्ट के रूप में जाना जाता है। फिर आपके देखिएगा मित्रों, थोड़ा सा ऊपर की तरफ हम चले, यहां पर देखिएगा इस तरफ से एक नदी आती है हमारे पास में और उस नदी का नाम आता है सतलज नदी। और सतलज नदी में एक नदी आकर मिलती है जिसका नाम है व्यास नदी। तो इन दोनों के माध्यम से देखो, यहां से एक तो ये जो नदी है ऊपर से यहां पर एक नहर निकलती है जिसका नाम है गंग नहर, गंग नहर। और इस गंग नहर को राजस्थान की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना के रूप में जाना जाता है, जैसा कि अपन ने जो पहले है ऑलरेडी देखा था। इसके बाद में आगे देखिएगा, यहां से हमारे पास में एक नहर निकलती है जिसका नाम है इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट के रूप में जानी जाती है और ये काफी लंबी यहाँ तक आती है, जो बाड़मेर है, इस बाड़मेर में गडरा रोड नामक जगह है वहां तक जाती है इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट। ये आपके स्पेशली मेंशन कर रखा है सिलेबस में, इसको तो वैसे ही हमें विस्तार है विस्तार से देखना है ही। बाकी देखिएगा सतलज नदी है, सतलज नदी से एक यहाँ पर प्रोजेक्ट आता है जो हनुमानगढ़ तक पानी ले जाता है और इसे राजीव गांधी सिद्धमुख नहर के नाम से जाना जाता है। राजीव गांधी सिद्धमुख नहर या कहीं कहीं आपको नोहर नहर के नाम से या नोहर भाद्रा नहर के नाम से भी इसको जाना जाता है। फिर देखिएगा एक हमारे पास में यहाँ नीचे से एक नहर आती है जो बेसिकली, अ, हमारे पास में एमपी से एक अमरकंटक पहाड़ी से एक नदी निकलती है, नर्मदा नदी, और वो नर्मदा नदी आगे जाके गुजरात है, गुजरात में जाती है। तो इस नदी के ऊपर एक डैम बनाया गया है जिसका नाम है सरदार सरोवर डैम के नाम से डैम बनाया गया है। और यहाँ से एक नहर है, वो नहर निकालकर इस प्रकार से, अ, जो हमारे पास में जालोर है, जालोर में एंटर होती है और जालोर के बाद में ये नहर कहाँ पर जाती है, बाड़मेर है, बाड़मेर में जाती है। इसका नाम आता है नर्मदा नहर। फिर मित्रों हमारे पास में एक यहाँ पर और नदी आती है जिसका नाम है काली सिंध नदी, और इस काली सिंध नदी है, इस नदी पर कोटा है, इस कोटा के अंदर एक डैम है, इस डैम का निर्माण करवाया जा रहा है या फिर एक परियोजना का संचालन किया जा रहा है जिसका नाम है नौनेरा बैराज के नाम से या नौनेरा बांध के नाम से इसको जाना जाता है। और ये ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट के एक भाग के रूप में जाना जाता है। ठीक है, काली सिंध नदी पर बना हुआ, कौन सी नदी पर बना हुआ मित्रों ये? काली सिंध। वही मित्रों यहाँ झालावाड़, इस झालावाड़ में एक नदी और आती है जिसका नाम है परवन नदी। कौन सी नदी है? परवन नदी। और इस परवन नदी पर हमारा जो प्रोजेक्ट है वो कौन सा चल रहा है? परवन प्रोजेक्ट या परवन मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट के रूप में इसको जाना जाता है। फिर मित्रों हमारे पास में ये वाला जो पूरा पूरा एक बड़ा क्षेत्र है, इस बड़े क्षेत्र में एक कैनाल प्रोजेक्ट है, वो काफी लंबे समय से चर्चा में रही है, जिसका नाम है ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट के नाम से इसको जाना जाता है। तो ये सारे के सारे जो प्रोजेक्ट है, इन प्रोजेक्ट को हम विस्तार से चर्चा करेंगे। इसके अलावा छुटपुट जो हमारे पास में कैनाल प्रोजेक्ट है उसकी लिस्ट है, वो भी हम मैप है, उस मैप के माध्यम से समझते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले जिस प्रोजेक्ट के बारे में हम चर्चा करेंगे वो हमारे पास में प्रोजेक्ट रहेगा इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट है। इस कैनाल प्रोजेक्ट का पोस्टमार्टम है वो डिटेल से हम समझते हुए चलेंगे। अगर आपको नहीं दिखा हो तो आप देखिएगा यहाँ से स्क्रीनशॉट है, वो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आप आराम से, आ, बाद में नोट डाउन है वो नोट डाउन कर सकते हो।
चलिए भाई अब आगे बढ़ते हैं मित्रों। आगे देखिएगा इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट है। इस कैनाल प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा सा इनिशियल जो इंट्रोडक्शन है या आरंभिक परिचय परिचय मैं आप लोगों को देता हूं। ये जो इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट है मित्रों, इसको पहले किस नाम से जाना जाता था? पहले इसको जाना जाता था राजस्थान नहर के नाम से जाना जाता था। जब इसका निर्माण किया गया था तब इसका राजस्थान नहर, इस राजस्थान नहर के नाम से इसको संज्ञा और संज्ञा दी गई थी। और इसका जो उद्घाटन है वो कब हुआ था? 31 मार्च को हुआ था भाई। कब हुआ था? 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन में इसका उद्घाटन है, उद्घाटन किया गया। और इस समय हमारे पास में भारत, इस भारत के केंद्रीय कैबिनेट के गृह मंत्री थे जिनका नाम था गोविंद वल्लभ पंत, इनके द्वारा इसका उद्घाटन है, उद्घाटन किया गया था। और इन्होंने इस प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट को नाम दिया था, क्या नाम दिया था? मरुगंगा। इस मरुगंगा की संज्ञा इन्होंने दी थी। किसकी संज्ञा दी थी मेरे प्यारे साथियों? मरुगंगा। इस मरुगंगा की इसको संज्ञा और संज्ञा इनके द्वारा दी गई। वहीं मित्रों जिस प्रकार से जो हमारे पास में महाराजा गंगा सिंह जी के समय पर जो गंग नहर है, उस गंग नहर का निर्माण किया गया था, उसी प्रकार से इस इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट का निर्माण करने वाले भी जो इंजीनियर थे उनका नाम था इंजीनियर कंवर सेन है। कंवर सेन के द्वारा इसका निर्माण है, वो निर्माण किया गया था। तो ये कुछ कुछ छुटपुट बातें और बातें, ये बेसिकली पंजाब के थे, छुटपुट बातें हमारे सामने देखने को मिलती है। फिर इस नहर के अंदर देखो जितना भी पैसा खर्च हुआ है या इकोनॉमिकल जो कॉपरेशन किया है वो संस्था हमारे पास में आती है वर्ल्ड बैंक। कौन सी? आपके एग्जाम में सीधा सीधा पूछा जा सकता है कि इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट है, इसके लिए जो सहायता है वो सहायता करने वाली विदेशी संस्था है वो कौन सी थी? तो विश्व बैंक के द्वारा इसमें सहायता वो सहायता की गई थी। तो वहां पर देखिएगा कुछ कुछ अलग सोर्स है जहां पर इसकी तारीखें आपको यहाँ पर देखिएगा एक अप्रैल चार अप्रैल भी देखने को मिलता है। तो वैसे बेसिकली आपको 31 मार्च या 1 अप्रैल है, इन दोनों की डेट आपको देखने को मिलती है। ठीक है, वहीं देखिएगा इन्होंने जब उद्घाटन किया था तब इसका नाम दे दिया था मरुगंगा। और इसके बाद में हमारे पास में बाद में 2 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में हमारे जो प्रधानमंत्री रहे हैं, पूर्व प्रधानमंत्री, उनके नाम से इनकी संज्ञा दी गई थी, इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट है उसके नाम से इसको संज्ञा दी गई। वहीं मित्रों ये जो नहर है इस प्रकार से देखो, ये सतलज नदी है और यहाँ पर व्यास नदी, दोनों आकर पंजाब है। इस पंजाब में एक जगह पड़ती है जिसका नाम है हैरी के बैराज। उस बैराज से इस नहर है, इस नहर को आगे निकाला वो निकाला गया है। तो ये थोड़ी सी बातें हैं, बाकी विश्व बैंक के सहयोग से इसका निर्माण है वो निर्माण किया गया है। तो ये भी आप बात है वो बात याद रखिएगा। सीधा आपके एग्जाम में सवाल पूछा जा सकता है कि ये नहर कहाँ से निकाली गई है, हरिके बैराज से निकाली गई है। पहले इसका नाम राजस्थान नहर था और गोविंद वल्लभ पंत, ये कौन थे भाई? हमारे कैबिनेट मंत्री थे, जो गृह मंत्री, वो गृह मंत्री थे, इन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया था, उद्घाटन किया था। इन्होंने इसको कहा कि भाई साहब ये हमारे पास में मरुस्थलीय जो क्षेत्र है उनके लिए गंगा की तरह काम करेगी, उनके लिए पेयजल है, सिंचाई है, ठीक है, इसका काम है वो काम करने वाले एक बड़े प्रोजेक्ट के रूप में इसको जाना जाना चाहिए। ठीक है भाई, आगे देखिएगा मित्रों, तो इस पूरी पूरी नहर है, इस नहर के माध्यम से एक बड़े क्षेत्र है, इस बड़े क्षेत्र में सिंचाई और सिंचाई की जाती है। इसका टोटल जो कंस्ट्रक्शन है या निर्माण है वो कितने फेजेस में हुआ मित्रों, दो फेजेस, दो फेज में इस नहर का निर्माण करवाया गया। पहले फेज की बात करें तो यहाँ पर देखो ये सतलज नदी और जो हमारे पास में व्यास नदी है, दोनों जहां पर मिलती है उस जगह को कहते हैं हरिके बैराज। यहां से इस नदी है, इस नदी के अंदर क्या निकाली गई है, आ, नहर बनाई गई है और इस नहर को कहा जाता है फीडर नहर। ठीक है, फीडर का मतलब है पानी और पानी सिर्फ और सिर्फ यहां तक सप्लाई किया जाता है, कहीं इसमें से इधर उधर पानी बाहर है वो बाहर नहीं निकाला जाता है, केवल यहां से यहां तक पहुंचाने के लिए जिस नहर का प्रयोग किया गया है उसे फीडर नहर के नाम से जाना जाता है। और इसकी लंबाई आती है 204 किलोमीटर। और ये हमारे पास में कहां से स्टार्ट होता है, ये आपके आता है हरिके बैराज, सीधा पूछा जा सकता है भाई हरिके बैराज। और ये वाला जो हनुमानगढ़ वाला जो क्षेत्र है इस क्षेत्र को कहा जाता है मसीतावल्ली। क्या नाम आता है भाई, मसीतावल्ली। तो मसीतावल्ली तक 204 किलोमीटर है, 204 किलोमीटर इस फीडर नहर का निर्माण किया गया है, इसे बोला जाता है फीडर नहर। और इस फीडर नहर के बाद में यहाँ मसीतावल्ली हनुमानगढ़ है, इस हनुमानगढ़ से आगे अगर हम बात करें बीकानेर की, तो बीकानेर के अंदर एक जगह पड़ती है और उस जगह का नाम है दांतोर। कौन सी जगह भाई बीकानेर की? बीकानेर की एक जगह जिसका नाम है दांतोर। यहां तक लगभग इसकी एक सौ उन्नबे किलोमीटर, 189 किलोमीटर का निर्माण है, वो निर्माण प्रथम फेज में किया गया है और इस जगह का नाम है दांतोर। तो ये जो टोटल यहां से लेके यहां तक जो इसका कंस्ट्रक्शन किया गया है, ये आपका इंदिरा गांधी नहर के प्रथम चरण में कुल तीन सौ तिरानवे किलोमीटर की लंबाई है, इस लंबाई का निर्माण है वो निर्माण किया गया था। अब देखो वर्तमान में अगर इसकी बात करें तो दांतोर से आगे जैसलमेर है, जैसलमेर तक इसका निर्माण है जो किया गया मोहनगढ़ तक। जैसलमेर में एक जगह मोहनगढ़, और मोहनगढ़ के आगे अब एक नई एक इसकी उपशाखा, उपशाखा, उपशाखा का निर्माण किया गया जो मोहनगढ़ से गडरा रोड तक ले जाई गई है। कहां तक ले जाई गई है भाई? बीकानेर है, बीकानेर से आगे ले जाके या गडरा रोड, और इस गडरा रोड को किस नाम से जाना जाता है? इसके जीरो पॉइंट है, जीरो पॉइंट के नाम से इसको जाना जाता है। और ये आपके कहां पर पड़ता है? बाड़मेर में पड़ता है। तो यहां से लेके यहां तक इसकी लंबाई है वो दो सौ छप्पन किलोमीटर की लंबाई पड़ती है, और यहां से लेके यहां तक जो है एक सौ पैंसठ किलोमीटर की ये है इसका अंडर जो कंस्ट्रक्शन है वो चल रहा है, काम है वो काम चल रहा है। एक सौ पैंसठ किलोमीटर की इसकी लंबाई देखने को मिलती है। तो यानी कि इस टोटल यहां से लेके यहां तक सेकंड फेज में 421 किलोमीटर की लंबाई है, उसका कंस्ट्रक्शन यहां पर किया गया है। और टोटल अगर हम देखें तीन सौ तिरानवे और एक हमारे पास में 421। तो टोटल इंदिरा गांधी नहर की लंबाई वर्तमान की अगर हम बात करें तो 814 किलोमीटर इसकी लंबाई है, वो लंबाई की इस नहर की लंबाई देखी जाती है। वहीं अगर पुराना डाटा, ओल्ड डेटा अगर आप बात करो जिसमें ये एक सौ पैंसठ किलोमीटर है वो शामिल नहीं था, तो इस ओल्ड डाटा के अनुसार इसकी लंबाई थी छह सौ उनपचास किलोमीटर की इसकी कुल लंबाई है, वो कुल लंबाई बताई जाती है। तो ये हमारे पास में इंदिरा गांधी नहर है, इस इंदिरा गांधी नहर की लंबाई के रूप में आपके समक्ष है, वो समक्ष बताई जाती है। तो नेक्स्ट स्लाइड है, वो नेक्स्ट आगे देखिएगा मित्रों। तो यहाँ तक मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ आई गई होगी। आगे देखेंगे इसकी ब्रांचेस वगैरह किस प्रकार से है। आगे चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा साथ का साथ, ताकि आपको सभी चीजें हैं वो समझते चले जाइए। ठीक है भाई। तो फर्स्ट फेज की अगर हम बात करें तो फर्स्ट फेज में देखो ये फीडर नहर के रूप में जानी जाती है, 204 किलोमीटर की इसकी लंबाई आती है। हरिके बैराज पंजाब से निकलकर जो मसीतावली है हनुमानगढ़ का वहां तक आती है। वहां तक किसी भी प्रकार से पानी की सप्लाई या पानी से सिंचाई वो सिंचाई नहीं की जाती, पानी वहां से छोड़ा जाता और यहाँ पर पानी और पानी वहां से यहाँ तक पहुंचाया जाता है। तो हनुमानगढ़ में स्थित है। हनुमानगढ़ के बाद में मुख्य जो नहर है, मेन जो नहर है, मेन जो कैनाल है वो मसीतावली से दांतौर तक 189 किलोमीटर जो है वो डिस्टेंस कवर करती है। टोटल प्रथम चरण में निर्मित कुल नहर की लंबाई है वो तीन सौ तिरानवे किलोमीटर हमारे पास में देखने को मिलती है। वहीं जो हमारा सेकंड फेज है वो अभी दांतौर से मोहनगढ़ है, जैसलमेर में पड़ता, ये बीकानेर में दांतौर, ये 256 किलोमीटर है। और अभी इस जैसलमेर, इस जैसलमेर के मोहनगढ़ से आगे चलकर बाड़मेर की एक जगह आती है जिसका नाम है गडरा रोड, और इस गडरा रोड को कहा जाता है जीरो पॉइंट। पूछा जा सकता है भाई एग्जाम में जीरो पॉइंट नामक जो स्थान है वो इंदिरा गांधी नहर का कौन से स्थान को कहा जाता है। तो इससे आगे ये जो डिस्टेंस है वो है एक सौ पैंसठ किलोमीटर। अब इन दोनों को मिलाकर सेकंड फेज में जो कुल लंबाई है वो 421 किलोमीटर की जो निर्माण है वो निर्माण किया गया है। तो टोटल हमारे पास में इसकी जो अभी लंबाई है, जैसा कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, 814 किलोमीटर की इंदिरा गांधी नहर है। इस नहर की लंबाई और लंबाई बताई जाती है। ठीक है भाई, अब आगे देखिएगा मेरे प्यारे साथियों, इंदिरा गांधी नहर है। इस इंदिरा गांधी नहर में कितनी हमारे पास में शाखाएं हैं, कितनी ब्रांचेस है, यानी कितनी लिफ्ट नहरें हैं, इनके बारे में हम देखते हैं। तो देखो भाई, जो इंदिरा गांधी नहर है, इस इंदिरा गांधी नहर पर जो हमारे पास में ये वाला जो क्षेत्र आता ना, इधर वाला, ये थोड़ा सा क्या ऊंचाई पर स्थित है, थोड़ा सा अपलैंडेड पार्ट है, तो इसलिए इधर क्या लिफ्ट निकाली गई है। लिफ्ट का मतलब है कि पानी, उस पानी को प्रेशराइज करके पंप के माध्यम से आगे छोड़ा जाता है। ठीक है, प्रेशर के साथ आगे पहुंचाया जाता है। तो टोटल यहाँ पर देखिएगा, इस इंदिरा गांधी कैनाल नहर में हमारे पास में लिफ्ट की बात करें तो टोटल लिफ्ट नहरें कितनी लगाई गई है भाई, सात लिफ्ट नहरें। बाकी ब्रांचेस की बात करें, शाखाएं बात करें, टोटल कितनी शाखाएं, तो इसमें कुल नौ शाखाएं, उन नौ शाखाओं का निर्माण किया गया है। वहीं इसकी एक उपशाखा की बात करें तो बाबा रामदेव उपशाखा के नाम से जाना जाता, जो बाड़मेर है, बाड़मेर की तरफ गई है भाई उपशाखा। उपशाखा कितनी भाई, इसकी एक उपशाखा, एक उपशाखा का निर्माण इसका किया गया। तो इस प्रकार से हमारे पास में इंदिरा गांधी नहर है, इसका सामान्य से जो परिचय, परिचय आपके समक्ष है वो समक्ष आता है, ठीक है। तो वर्तमान में ये इसको बढ़ाकर कहाँ तक ले जाया गया भाई, गडरा रोड है, इस गडरा रोड तक ले जाया गया है। इसमें सात लिफ्ट नहरें हैं और नौ शाखाएं हैं। तो ये कौन कौन सी शाखाएं ब्रांचेज है, इसके बारे में हमें वो अभी आगे देखते हैं भाई। तो यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हो या फिर मेरे साथ साथ नोट डाउन कर सकते हो, या टेलीग्राम पे पीडीएफ है वो आपको अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। अब देखो भाई, यहाँ पर हमारे पास में इसकी पहले तो लिफ्ट कैनाल है, इस लिफ्ट कैनाल की बात मैं आपके समक्ष करता हूं। टोटल सात जो हमारे पास में लिफ्ट नहर आती है वो सात लिफ्ट नहरें कौन कौन सी आती है। तो सबसे पहले सबसे ऊपर की ओर अगर हम देखें तो हमारी लिफ्ट नहर आती है चौधरी कुंभाराम जो लिफ्ट नहर है, उस लिफ्ट नहर के नाम से इसको जाना जाता है। तो कुंभाराम जो लिफ्ट नहर है मित्रों, इसका जो एक्सटेंशन है आपके टोटल चार जिलों में आता है। कितना, देखो मित्रों, सीधा सीधा इंदिरा गांधी नहर आपके सिलेबस में मेंशन कर रखा है, तो इसकी कोई भी चीज अपने को छोड़नी नहीं है, सब चीजें अपने को कवर है, कवर करनी है, ठीक है। तो चौधरी कुंभाराम जो नहर है, इसकी अगर हम बात करें कौन कौन से जिलों में एक्सटेंशन है, तो बीकानेर, बीकानेर के बाद में गंगानगर, गंगानगर के बाद में हमारे पास में दो जिले और आते हैं, चूरू, चूरू के बाद में एक जिले गंगानगर नहीं, इसमें हनुमानगढ़ है भाई, एक मिनट, ये हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ के बाद में चूरू, चूरू के बाद में एक आता है झुंझुनू। तो इस प्रकार से हमारे पास में चार जिलों में इसका एक्सटेंशन है, बीकानेर, बीकानेर के बाद में हनुमानगढ़, चूरू और झुंझुनू के अंदर इसका एक्सटेंशन है, वो एक्सटेंशन देखने को मिलता है। फिर हमारे पास में दो नंबर पर आती है, वो आती है कंवरसेन। कंवरसेन जो लिफ्ट कैनाल है, इसका विस्तार ऊपर तो गंगानगर में और नीचे देखें तो बीकानेर। तो कौन कौन से में, गंगानगर प्लस बीकानेर, इन दो जिलों में इसका एक्सटेंशन है वो कंवरसेन का देखने को मिलता है। फिर हमारे पास में नागौर वाली शाखा आती है, पन्नालाल बारूपाल लिफ्ट कैनाल, ये कहां पर है, नागौर में, और नागौर के साथ साथ एक आपकी पड़ती है बीकानेर में। तो बीकानेर और नागौर वाली शाखा, उसका नाम क्या है, पन्नालाल बारूपाल के नाम से जाना जाता। फिर एक और विशेष बात हमारे पास में आती है, वीर तेजाजी, इस कैनाल का केवल और केवल एक ही जिले में एक्सटेंशन है और वो हमारे पास में आता है बीकानेर। कितने जिलों में एक्सटेंशन देखने को मिलता है, केवल एक जिले में इसका एक्सटेंशन देखने को मिलता है और वो हमारे पास में आता है केवल और केवल बीकानेर के नाम से जाना जाता है। फिर आगे देखिएगा doctor Karni Singh lift canal है, इसका विस्तार आपके बीकानेर और बीकानेर के साथ साथ एक और जिला आता है जिसका नाम है जोधपुर।
तो जोधपुर को जे ओ डी लिख देता हूं ताकि आप जैसलमेर के साथ कंफ्यूज है कंफ्यूज नहीं हो। तो डॉक्टर करणी सिंह है, इसका एक्सटेंशन बीकानेर और जोधपुर में। फिर आगे देखिएगा अगला है गुरु जाम्भेश्वर लिफ्ट कैनाल है। इस जाम्भेश्वर और लिफ्ट कैनाल का जो विस्तार है वो तीन जगह में है, बीकानेर में है, बीकानेर के साथ साथ आपको एक जैसलमेर में मिलेगा, जैसलमेर के साथ साथ जोधपुर में मिलेगा। तो ये याद रखिएगा, बीकानेर, जैसलमेर और जोधपुर, इन तीन जिलों में इसका विस्तार देखने को मिलता है। फिर अपने आप में एक खास विशेष पहचान है, वो पहचान रहती है जय नारायण व्यास लिफ्ट कैनाल की। तो याद रखिएगा बाकी सारी की सारी लिफ्ट कैनाल है उसका विस्तार बीकानेर है, उस बीकानेर में होता है, लेकिन एक केवल एक और एक केवल एक ऐसी है जय नारायण व्यास जिसका विस्तार है बीकानेर में नहीं है, इसका जैसलमेर प्लस जोधपुर है, इन दो जिलों में इसका विस्तार है, विस्तार देखने को मिलता है। तो ये तो हमने पास में कैनाल है, इस कैनाल लिफ्ट कैनाल है उनके बारे में चर्चा की। अब इस लिफ्ट कैनाल की विशेषताओं के बारे में देखें तो देखो सबसे अधिक maximum to maximum number of district की बात करें तो कौन सी कैनाल है उसका एक्सटेंशन देखने को मिलता है। जो हमारे पास में चौधरी कुंभाराम है उसका सबसे अधिक जिलों में विस्तार है वो देखने को मिलता है। फिर इसकी एक और विशेषता आती है कंवरसेन की। इस कंवरसेन को फर्स्ट कैनाल के रूप में और सबसे लॉन्गेस्ट लंबी कैनाल के रूप में जाना जाता है लिफ्ट कैनाल। तो वो कौन सी अपने पास में कंवरसेन है, कंवरसेन पहली और सबसे लंबी कैनाल के रूप में जाना जाता है। फिर हमारे पास में आता पन्नालाल बारूपाल, इसकी भी एक विशेषता है और इसकी विशेषता यह है कि जो हमारे जायल है, नागौर में एक जगह है जायल, वहां पर विफ्लोराइडीकरण है, उसके एक प्लांट है, उस प्लांट की स्थापना की है। जो जापान की एक कंपनी जीका के सहयोग है, इस सहयोग से विफ्लोराइडीकरण का प्रोजेक्ट है वो नागौर के जायल में स्थापित किया गया है। तो ये ध्यान रखना भाई, जीका वाला कोष्टक में लिख दो जीका, ताकि आपको याद आ जाए कि जीका के द्वारा जो विफ्लोराइडीकरण का प्रोजेक्ट या प्लांट जो स्थापित किया गया है वो नागौर में स्थापित किया गया भाई। इसके बाद में तेजाजी, इसकी खास विशेषता आती है ये केवल और केवल एक जिले में विस्तृत है। केवल कितने जिले में विस्तृत है? केवल एक जिले में, और उस जिले का नाम ही क्या आता है हमारा बीकानेर है। केवल और केवल बीकानेर में इसकी विशेषता देखने को मिलती है। फिर हमारे पास में लास्ट जो विशेषता आती है वो जयनारायण व्यास की आती है। इसकी विशेषता ये है कि ये एकमात्र ऐसा लिफ्ट कैनाल है जिसका विस्तार आपके बीकानेर है, इस बीकानेर में नहीं देखने को मिलता है। तो ये हमारे पास में टोटल लिफ्ट कैनाल है, इस लिफ्ट कैनाल की बातें कर ली। अब लिफ्ट कैनाल को मित्रों वर्तमान में इन नामों से जाना जाता है, लेकिन इससे पहले इनके पुराने जो नाम है वो अलग नाम थे। तो अलग नाम क्या थे उसके बारे में देखो। तो देखो ये चौधरी कुंभाराम जो लिफ्ट कैनाल है इसे नोहर साहिबा नहर के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से? नोहर नोहर साहिबा नहर के नाम से जाना जाता था चौधरी कुंभाराम को। वैसे ही कंवर सेन है, इस कंवर सेन को लूणकरण सर नहर के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से जानते थे भाई? लूणकरण, लूणकरण सर कैनाल के नाम से जाना जाता था। किसको? जो हमारी कंवर सेन है, इस कंवर सेन को जाना जाता था। वही पन्नालाल बारूपार है, इसको किस नाम से जाना जाता था? गजनेर के नाम से जाना जाता था। किस नाम से? गजनेर कैनाल है, इस गजनेर कैनाल के नाम से इसको जाना जाता था। वीर तेजाजी, इस वीर तेजाजी को कोलायत नहर के नाम से जाना जाता था। पूछा जा सकता है भाई इनके पुराने नाम क्या है, पुराने या पहले इनको किस नाम से जाना जाता था? कोलायत नहर के नाम से। और डॉक्टर करणी सिंह है, इसको किस नाम से जाना जाता है? आम आप कीजिएगा, कोलायत के नाम से डॉक्टर करणी सिंह को जाना जाता है। और तेजाजी, इस तेजाजी को किस नाम से जाना जाता है? बागड़ासर के नाम से जाना जाता है, बागड़सर नाम से जाना जाता है, ठीक है। वही हमारे पास में गुरु जाम्बेश्वर है, इसको फलोदी के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? फलोदी कैनाल के नाम से जाना जाता है। और जयनारायण व्यास, इसको पोखरण कैनाल के नाम से जाना जाता है। कौन सी कैनाल के नाम से? पोखरण कैनाल के नाम से इसको जाना। तो ये थोड़े से ध्यान रखिएगा, पुराने नाम कौन से, पहले इनको किस नाम से जाना जाता था। तो नोहर साहिबा के नाम से तो किसको जानते थे? चौधरी कुंभाराम को, लूणकरण सर नाम के नाम से कंवर सेन को, गजनेर के नाम से पन्नालाल को, वहीं जो वीर तेजाजी उसको बागड़सर के नाम से, करणी से कोलायत, के से के, ये याद रखना, के से के, करणी से कोलायत, और जो जोधपुर वाली है उसको फलोदी, और जैसलमेर वाली उसको पोकरण के नाम से जाना जाता। तो ये सात हमारे लिफ्ट कैनाल नहर है जिनके बारे में हमने चर्चा की। और इस लिफ्ट कैनाल के बाद में दूसरी जो बात आती है वो आती है हमारे पास में शाखाएं, ब्रांचेस के बारे में देखें तो लिफ्ट कैनाल तो हमारे पास में टोटल कितनी थी? सात लिफ्ट कैनाल के रूप में हमने चर्चा की। सात लिफ्ट के बाद में हमारे पास में अब आती है शाखा, ब्रांचेस। एक बात और याद रखना इस लिफ्ट कैनाल के बारे में, जितनी भी हमारे पास में लिफ्ट कैनाल है वो सारी की सारी कौन सी साइड में बनी हुई है? बाईं तरफ बनी हुई है। देखो इस कैनाल का जो फेस है इस तरफ है, ठीक है, इस तरह जा रही है, तो ये तो ऊपर वाला तो होगा, ये तो है राइट साइड होगा, और ये हमारे पास में होगा लेफ्ट साइड। यानी जितनी भी हमारे पास में कैनाल बनी हुई है वो सारी की सारी इधर बनी हुई है, बाईं तरफ बनी हुई है। और इसका कारण है इधर का जो क्षेत्र है वो क्षेत्र अपलैंडेड एरिया, थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ क्षेत्र है। अब देखो मित्रों, हम देखें कि हमारी ब्रांचेस कौन कौन सी है, तो ब्रांचेस में देखो दो तो आती है गंगानगर में, जिसमें से एक का नाम है सूरतगढ़ कैनाल और दूसरे का नाम आता अनूपगढ़। तो कितनी कैनाल है? दो कैनाल है, एक तो है आ, सूरतगढ़ और दूसरी है अपनी आ, अनूपगढ़ के नाम से जानी जाती है, ठीक है। तो इन दोनों कैनाल के बारे में आप ध्यान रखिएगा मित्रों। तो आगे देखिएगा मित्रों, अनूपगढ़ के बाद में बीकानेर, इस बीकानेर में हमारे पास में तीन कैनाल देखने, इसकी शाखाएं ब्रांचेस देखने को मिलती है। एक तो है पुंगल, पुंगल के बाद में दांतोर, दांतोर के बाद में है बिरसलपुर। देखो एक है बिसलपुर, बिसलपुर अलग है जो बनास नदी पर टोंक में डैम बना हुआ वो अलग चीज है, जबकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वह बिरसलपुर, और ये कौन सी है? बीकानेर है। इस बीकानेर में इंदिरा गांधी नहर पर एक शाखा उस शाखा का निर्माण किया गया है। वहीं मित्रों अब आगे देखिएगा, एक नाम आता है चारणवाला। यह चारणवाला, और इस चारणवाला की खास बात यह है कि अब तक जितनी भी हमने ब्रांचेस पढ़ी है वो ब्रांचेस केवल एक ही जिलों में एक्सटेंशन था, लेकिन इस चारणवाला, इस चारणवाला का एक्सटेंशन दो जिलों में है। एक तो बीकानेर में है और बीकानेर के साथ साथ हमारे पास में जैसलमेर, इस जैसलमेर, इन दोनों जिलों में विस्तृत केवल और केवल एकमात्र शाखा देखने को मिलती है। वहीं शहीद बीरबल और बीरबल के बाद में सागरमल गोपा, ये दो ब्रांच है, वो दोनों दोनों कहां पर स्थित है? जैसलमेर, इस जैसलमेर के अंदर स्थित है। वहीं मित्रों एक रह गई होगी, ये है रावतसर। ये रावतसर है वो हनुमानगढ़ में स्थित है। याद रखना रावतसर केवल और केवल एकमात्र ऐसी शाखा बनती है जिसका विस्तार किधर है? बाईं ओर विस्तृत है, बाकी सारी की सारी राइट साइड है, वो राइट साइड में स्थित है। तो ये है आपके हनुमानगढ़ में, ये दो है गंगानगर में, ये आपके तीन है वो कहां पर है? बीकानेर में। फिर एक ऐसी आती है जो बीकानेर और जैसलमेर दोनों में है, और दो आपके आती है जैसलमेर के अंतर्गत। शहीद बीरबल, बीरबल के बारे में आपने इतिहास में भी पढ़ा होगा। एक जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को जो इनकी मीटिंग थी उसमें रायसिंह नगर में गोलीबारी में ये देश के काम आ जाते हैं, और सत्रह जुलाई, ये सत्रह जुलाई को बीरबल दिवस के रूप में मनाया जाता है। शहीद सागरमल गोपा, इसके बारे में भी आपने पढ़ा होगा, यही जैसलमेर के शासक थे जयसिंह, उसके जो समय हुए थे, और इन्होंने खूब सारी किताबों की रचना की है। जैसलमेर का गुंडाराज, आजादी के दीवाने और रघुनाथ सिंह का मुकदमा नामक किताब लिखी है। तो इनको जेल है, उस जेल में जिंदा जला दिया था, तो इनके नाम से सागरमल गोपा है नाम से जो इंदिरा गांधी नहर है इसकी क्या बनाई गई है, एक शाखा, उस शाखा का नाम रखा गया है। तो मित्रों यहाँ पर आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, येलो में थोड़ा सा साइड में हो जाऊं ताकि आप इजीली है स्क्रीनशॉट इसका ले सको। बढ़िया से स्क्रीनशॉट। हाँ, उम्मीद करता हूं मित्रों आपको अच्छे से समझ में आ ही रहा होगा, क्योंकि एक बड़ा यूनिट है, बड़ा टॉपिक है, ये स्पेशली मेंशन कर रखा है, तो यहां से सवाल पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा बनती है मित्रों। चलिए अब आगे बढ़ते हैं मित्रों। तो आगे देखिएगा मेरे प्यारे साथियों, आपके सामने क्या देखने को मिलती है। तो ये सारी की सारी लिफ्ट है, उस लिफ्ट के नाम आपको बता रखे हैं। चौधरी कुंभाराम है, चौधरी कुंभाराम के बाद में कंवर सेन, पन्नालाल, तेजाजी, डॉक्टर करणी, गुरु जाम्भेश्वर, जयनारायण व्यास। इसका एक्सटेंशन कहाँ कहाँ पर है, तो देखो इनके साथ साथ मैं यहाँ पर लिख दूं आपके जो इसके ओल्ड नाम थे, पुराने नाम क्या थे, ताकि आप एक बार अच्छे से इसको नोट डाउन है वो नोट डाउन कर सकते हो। ठीक है, तो ये लीजिए भाई मैं मेंशन कर देता हूँ।
चौधरी कुंभाराम है इसको नोहर साहिबा के नाम से जाना जाता था, नोहर साहिबा। कंवर सेन है इसको लूणकरण के नाम से जाना जाता था, लूणकरण सर। वहीं पन्नालाल है इसको गजनेर के नाम से जाना जाता, गजनेर। तेजाजी है, इस तेजाजी को बागड़ सर के नाम से जाना जाता, बागड़ सर। वहीं डॉक्टर करणी, इस करणी को कोलायत के नाम से जाना जाता है, कोलायत। कोलायत नामक झील है बीकानेर में। गुरु जाम्बेश्वर, इस गुरु जाम्बेश्वर को फलोदी के नाम से जाना जाता है, फलोदी। वहीं जयनारायण व्यास इसको पोकरण लिफ्ट नहर के नाम से जाना जाता है। तो ये हमारे पास में सात जो लिफ्ट नहर हैं, इन लिफ्ट नहरों के बारे में हमने देखा था। फिर देखिएगा ये जो है मैक्सिमम नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट में एक्सटेंशन है, इसके बारे में देखिएगा ये फर्स्ट आती है, फर्स्ट के अलावा सबसे लंबी, फर्स्ट और लंबी देखने को मिलती है। फिर नागौर है, इस नागौर के अंदर जीका, जापान की एक कंपनी है जिसका नाम है जीका, और इस जीका के सहयोग से यहाँ पर वी फ्लोराइडीकरण का प्लांट है वो नागौर के जायल में स्थापित किया गया है। ये केवल और केवल एक जिले में स्थित है और इसके साथ सबसे छोटी अगर किसी लिफ्ट के बारे में बात करें तो सबसे छोटी लिफ्ट ही तेजाजी उस तेजाजी आती है। फिर देखिएगा इन दो के बारे में कोई खास बात नहीं है। तीसरी है आ, लास्ट जो जयनारायण व्यास है इसके बारे में ध्यान रखिएगा, केवल एक ऐसी लिफ्ट आती है जिसका विस्तार है बीकानेर में नहीं है। बाकी देखो सभी का विस्तार बीकानेर में देखने को मिलेगा, बीकानेर बीकानेर बीकानेर, ठीक है। तो केवल एक ऐसी है जिसका विस्तार कहां पर नहीं है, बीकानेर में इसका विस्तार नहीं है, ठीक है। तो ये आती है हमारे पास में लिफ्ट। बाकी ये सारी की सारी लिफ्ट है, लिफ्ट कैनाल है किस तरफ बनी हुई है भाई, बाईं तरफ बनी हुई है। ध्यान रखिएगा कौन सी तरफ बनी हुई है, बाईं तरफ है सारी की सारी। और बना होने का कारण क्या, इधर का धरातल क्या थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ है, तो ये इसका कारण है, वो कारण देखने को मिलता है। आगे चलिएगा साथियों, तो ये सारे के सारे देखो यहां पर आपको विस्तार से लिखा हुआ मिल जाएगा। आ, इसमें देखिएगा प्रस्तावित लिफ्ट के बारे में बात करें तो भेरूढान चालानी नामक एक लिफ्ट कैनाल है जो जैसलमेर में प्रस्तावित है। और निर्माणाधीन की बात करें तो बाबा रामदेव जो बाड़मेर वाली शाखा है ये एक निर्माणाधीन शाखा के रूप में जानी जाती है। थोड़ा सा इनके बारे में ध्यान रखिएगा, ये दोनों खास खासम खास आपके पॉइंट है, पॉइंट देखने को मिलते हैं। फिर हम और देखेंगे कि भाई पेयजल प्रोजेक्ट है, वो तीन पेयजल प्रोजेक्ट इस पर कौन कौन से संचालित है वो भी हम आपको बता देंगे। तो यहां तक आप देखिएगा, ये दो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, प्रस्तावित है भेरुदान है वो कहां पर है, जैसलमेर में, बाबा रामदेव है वो बाड़मेर में, ठीक है। निर्माणाधीन है वो एक प्रस्तावित है उसके रूप में जानी जाती है भाई, ठीक है। अब देखिएगा ब्रांचेज के बारे में आप देखो तो ब्रांचेज के बारे में आप इजीली यहां से देख सकते हो कौन सी शाखा किस प्रकार से है। तो ये आपकी आती है रावतसर, तो ये वाली जो साइड है वो आपकी है बाईं शाखा, बाईं तरफ, और ये आती है दाईं। तो यहाँ पर देखो केवल और केवल आपको रावतसर है, वो रावतसर एक इस प्रकार की शाखा देखने को मिलेगी जो बाईं तरफ है, और बाकी सारी की सारी जो शाखाएं वो कहां पर है, दाईं तरफ है, राइट साइड में देखने को मिलेगी। मित्रों ये राइट और लेफ्ट जो साइड आप देखते हो वो किसके अकॉर्डिंग देखते हैं, जो नहर है उस नहर का फ्लोइंग जो डायरेक्शन है उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि हम देखो इधर जा रहे हैं, जब हम इधर जा रहे हैं तो हमारा ये वाला जो साइड रहेगा वो क्या रहेगा, राइट साइड रहेगा, और ये वाला रहेगा लेफ्ट साइड है, वो लेफ्ट साइड रहेगा। तो इस प्रकार से हमारे पास में सारी की सारी जो ब्रांचेज है उस ब्रांचेज के बारे में हमने देखा है। अब देखो मित्रों इन ब्रांचेज, इस ब्रांचेज की विशेषता भी हमने देख ली भाई। यहाँ पर देखो एक तो रावतसर है वो केवल और केवल एक ही ऐसी शाखा जो बाईं तरफ है, फिर केवल और केवल चारण वाला एक ऐसी शाखा है जिसका विस्तार दो जिलों में है, बीकानेर प्लस जैसलमेर में इसका विस्तार विस्तार देखने को मिलता है। फिर देखो ये जो नहर, नहर है इंदिरा गांधी नहर, इसकी ब्रांचेस की बात करें या फिर इसकी लिफ्ट कैनाल की बात करें तो ये सारी की सारी सबसे ज्यादा मैक्सिमम टू मैक्सिमम कहां पर देखने को मिलती है, तो मैक्सिमम हमारे पास में बीकानेर में देखने को मिलती है। तो एक सवाल पूछा जाता है कि सर्वाधिक लाभान्वित या सर्वाधिक सिंचाई है वो सिंचाई कहां पर की जाती है इंदिरा गांधी नहर से, तो वो अपने की जाती है बीकानेर, इस बीकानेर में की जाती है। अगर मित्रों इस सवाल में एक और खास बात देखने को मिलती है, सबसे ज्यादा लाभान्वित या सबसे अधिक जो हमारे पास में बात करें तो वो तो होता है बीकानेर, क्योंकि पेयजल भी वहां पर प्राप्त होता है, खूब सारी इसकी ब्रांचेज है। लेकिन जो कमांड एरिया की बात करें तो वो ज्यादा कहां पर देखने को मिलता है, वो जैसलमेर में इस नहर का देखने को मिलता है। थोड़ा सा याद रखिएगा विशेष रूप से कमांड एरिया का पूछ के आगे से पूछ ले कि ज्यादा एरिया वो एरिया कहां पर कंज्यूम करता है, तो कहां पर करता है भाई, वो जैसलमेर है, इस जैसलमेर के अंतर्गत करता है। चलिए भाई आगे देखते हैं हम। तो ये हमारे पास में दो पॉइंट बनते हैं, रावतसर वाला और एक चारण वाला। चारण वाला ये है और रावतसर ये है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये दो खास सम खास जो पॉइंट है, पॉइंट यहाँ पर देखने को मिलता है। फिर इस नहर है, इस नहर पर देखिएगा कुछ पेयजल स्कीम है, पेयजल स्कीम यहाँ पर चल रही है। तीन पेयजल परियोजना मुख्यतः यहाँ पर चल रही है। एक आती है कंवरसेन, जिसका एक्सटेंशन बीकानेर और गंगानगर में है। फिर है राजीव गांधी पेयजल प्रोजेक्ट, जो आप जोधपुर, इस जोधपुर के अंदर एक झील है जिसे सर प्रताप सागर या कायलाना झील के नाम से सुना होगा आपने। इस कायलाना झील, इस झील में इसका पानी है, पानी लाके छोड़ा जाता है और यहां से राजीव गांधी पेयजल परियोजना के माध्यम से फिर बाद में इस पानी को पूरे पूरे जोधपुर शहर, इस शहर में पेयजल के लिए क्या करवाया जाता है, प्रोवाइड प्रोवाइड करवाया जाता है। वही मित्रों आपनी परियोजना या इसी का नाम है गांधेली साहिबा, ठीक है, ये आपके चूरू और झुंझुनू में जर्मनी के सहयोग से पेयजल परियोजना और पेयजल परियोजना का संचालन है वो किया जा रहा है। वहीं मित्रों इस इंदिरा गांधी नहर है, इस नहर में एक जो पानी है इस पानी को किस प्रकार से कंट्रोल किया जाए और पानी इस पानी को किस प्रकार से सप्लाई किया जाए, इसके लिए एक इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया है पानी को कंट्रोल करने के लिए और कंट्रोल के साथ साथ पानी, उस पानी को सप्लाई करने के लिए। इस टेक्निक का नाम क्या है? स्काडा टेक्निक है या स्काडा टेक्नोलॉजी के नाम से इसको जाना जाता। तो वो कहां पर प्रयोग की गई है? इंदिरा गांधी नहर में लगाई गई है। मित्रों एक सवाल बनता है कि भारत, इस भारत की कौन सी नहरी परियोजना जिसमें सबसे पहले जो ड्रिप इरिगेशन और स्प्रिंकलर, फुहारा और बूंद बूंद सिंचाई परियोजना को अनिवार्य कर दिया, वो कहां पर किया? नर्मदा नहर है उसमें किया है। वहीं पूछा जा सकता है स्काडा टेक्निक है या स्काडा टेक्नोलॉजी, उसका प्रयोग किस में किया जाता है? तो इंदिरा गांधी नहर में। तो किस चीज के लिए किया जाता है? पानी को कंट्रोल करने के लिए और पानी, इस पानी की सप्लाई के लिए इसका प्रयोग प्रयोग किया जाता है भाई। फिर देखिएगा इंदिरा गांधी नहर है, इस नहर का निर्माण से देखो पानी है, उस पानी की सप्लाई होती है। इस सप्लाई से एक बड़ा सवाल पूछा जाता है कि इंदिरा गांधी नहर एक वरदान और अभिशाप। तो मित्रों वरदान के रूप में देखें तो इसके लाभ देखते हैं कि जैसे ही हमारे राजस्थान है, इस राजस्थान के पश्चिमी क्षेत्र, इस पश्चिमी क्षेत्र में लगातार जो पानी, इस पानी की उपलब्धता बढ़ी है, जिसे देखो एक पेयजल की जो समस्या है वो समस्या कम हुई है। इसके साथ पानी उपलब्ध है तो अच्छी क्या होती है? एग्रीकल्चर होती है। जब कृषि अच्छी होती है तो पैदावार अच्छी होती है और पैदावार अच्छी होती है तो वहां पर जो पशु पक्षी उनके लिए भी क्या मिलता है, अच्छे से खाना उपलब्ध होता है। तो पशुपालन है, पशुपालन भी बड़े स्तर पर यहाँ पर किया जाता है। जब पशुपालन किया जाता है, एग्रीकल्चर अच्छी होती है तो इनके आर्थिक संसाधन है, वो आर्थिक संसाधन क्या हुए, अच्छे हुए। जब आर्थिक संसाधन अच्छे हुए तो यहाँ के जो रहने वाले लोग हैं उनकी लाइफ स्टाइल है या फिर उनका जीवन स्तर है उसमें भी क्या हुआ है, सुधार हुआ है। इसके साथ साथ जब इंदिरा गांधी नहर का पानी इधर आता है, जो ग्राउंड वाटर लेवल है उसमें भी क्या हुई है, बढ़ोतरी बढ़ोतरी हुई है। ठीक है, इसके साथ साथ एक बड़ी बात यहाँ पर देखते हैं कि चारागाह जो भूमि है उसका भी इसकी वजह से क्या हुआ है, विकास या डेवलपमेंट है, वो डेवलपमेंट किया गया है। इसके साथ साथ सिंचाई है, उस सिंचाई के क्षेत्र में भी इसमें क्या हुई है, सिंचाई के क्षेत्र में भी बढ़ोतरी बढ़ोतरी हुई है। साथ ही में ये जो हमारे पास में मरुस्थलीकरण है, इस मरुस्थलीकरण की जो जैव विविधता उसमें क्या है, मरुस्थलीकरण में कमी आई क्योंकि पैदावार या वनस्पति, उस वनस्पति में बढ़ोतरी हुई है। अब देखो वनस्पति में बढ़ोतरी हुई, उसके साथ साथ देखो यहाँ पर पहले तो बेसिकली जो डेजर्ट वाले क्षेत्रों में जो छोटी छोटी पत्तियों वाले या कंटीली जो झाड़ियां हैं वो होती थी। अब पानी की उपलब्धता के कारण अच्छे खासे अनार के पेड़ है या दूसरी वनस्पति है वो भी यहाँ पर क्या है, ग्रो हो रही है, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि यहाँ पर अब जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी और बायोडाइवर्सिटी में भी क्या होता है, इजाफा हो रहा है, या फिर जैव विविधता, उस जैव विविधता में भी वृद्धि वृद्धि रिकॉर्ड की गई है। तो ये सारे के सारे पॉइंट हमारे पास में इसकी बेनिफिट है उस बेनिफिट के रूप में देखे जाते हैं भाई, ठीक है। तो फिर देखो अच्छे खासे औद्योगिक इंडस्ट्री है उसका भी यहाँ पर डेवलपमेंट किया गया है, अच्छे उद्योगों की स्थापना है वो की गई है, पेयजल है उस पेयजल की सुविधा यहाँ पर मिल रही है, जल विद्युत है उसके लिए यहाँ पर बेनिफिट है हो रहा है, वनस्पति है उस वनस्पति में भी इसमें बढ़ोतरी बढ़ोतरी हो रही है। तो ये कुछ यहाँ पर आपको इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट, इस कैनाल प्रोजेक्ट के लाभ है उस लाभ के रूप में आपको देखे, देखने को मिलेंगे भाई। आगे देखिएगा, अब देखो यहाँ पर मित्रों एक खास हम खास पॉइंट आपको देखने को मिलता है, जहां पर लाभ होता है वहां पर हानि है, और हानि भी क्या चलती है, साथ साथ में चलती रहती है। तो हानि के रूप में क्या हानि होती है मित्रों, एक प्रॉब्लम होती है सेम की समस्या। क्या होती है ये आपके सेम की समस्या, इसके बारे में देखो। सेम की समस्या का मतलब क्या होता है मित्रों, इसके बारे में देखो थोड़ा सा। सेम का मतलब सीधी सी बात है कि यहाँ पर देखो अधिक है वो अधिक की जाती है सिंचाई। जब सिंचाई यहाँ पर अधिक की जाती है तो अधिक सिंचाई की वजह से यहाँ पर क्या होता है, जो पानी है उस पानी की लगातार क्या पूर्ति अधिक होती है। जब इंदिरा गांधी नहर है, इस नहर का पानी आ रहा है, इस प्रकार से पानी आ रहा है और इस पानी के अधिक आने के कारण यहाँ पर क्या अधिक सिंचाई होती है। जब अधिक सिंचाई होती है तो पानी है उस पानी को ग्रहण करने की भूमि की भी क्या होती है, एक लिमिट होती है। भूमि है उसकी भी क्या होती है, एक सीमा होती है। एक सीमा के बाद में वो पानी उस पानी को धारण करने की क्षमता खो देता है या उसको सोख नहीं पाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से पानी को सोख नहीं पाता है तो इसे ही क्या बोलते हैं, से, सेम की समस्या बोलते हैं। यानी इसमें क्या होता है, जल रिसाव क्या होता है, अधिक होता है, जल रिसाव अधिक होता है। प्लस एक होती अधिक सिंचाई। जब सिंचाई अधिक की जाएगी यानी कि पानी है पानी लगातार अधिक दिया जाएगा तो इस सिंचाई के अधिक करने से जल के रिसाव होने से जो भूमि है उस भूमि में क्या दलदली टाइप की हो जाती है, आ, गिल्ली भूमि है वो गिल्ली भूमि हो जाती है, इसे बोला जाता है सेम की समस्या या वाटर लॉगिंग। राजस्थान है, इस राजस्थान में सबसे अधिक अगर इस सेम की समस्या या वाटर लॉगिंग की समस्या देखने को मिले तो वो मिलती है मित्रों अपने राजस्थान में बड़ोपाल नामक जगह हनुमानगढ़ में। कहां पर है भाई? बड़ोपाल नामक जगह पड़ती है आपके हनुमानगढ़ में। और इस हनुमानगढ़ के अंदर सबसे ज्यादा सेम की समस्या देखने को मिलती है। इसके अलावा जैसलमेर है, बाड़मेर है, बीकानेर है, इनमें भी सेम में सेम की समस्या को सामना करना पड़ रहा है या सेम की समस्या देखने को मिल रही है। बड़ोपाल है, इस बड़ोपाल की फेमस है, वो दो और चीजों के लिए भी फेमस है। आ, सोइल में आप पढ़ सकते हो क्या क्या चीजें। एक तो मित्रों राजस्थान, इस राजस्थान में केवल एक पक्षी अभ्यारण्य है केवलादेव, और इसके अलावा दूसरा जो पक्षी अभ्यारण्य है वो यहाँ पर प्रस्तावित है, प्रस्तावित किया गया है। इसके अलावा मिट्टी के जो खिलौने बनाए जाते हैं या मूर्तियां बनाई जाती है उसे बोलते हैं टेराकोटा।
ये टेराकोटा हमारे पास में मोलेला का फेमस है, उसी प्रकार से हनुमानगढ़ में बड़ोपाल का भी जो आपके टेराकोटा, वो टेराकोटा के लिए बहुत ज्यादा फेमस स्थान है, आपके बाद में काम आ जाएगा। अब देखो एक चीज आती है लवणीयता की समस्या, सलाइनिटी की समस्या। लवणीयता का क्या मतलब होता है, जब यहाँ पर देखो किसी भी नहर या किसी भी सिंचाई परियोजना के माध्यम से खेतों में अधिक सिंचाई की जाती है तो अधिक सिंचाई के कारण पानी है, उस पानी का क्या होता है, वाष्पीकरण हो जाता है, पानी ऊपर उठ जाता है और ऊपर उठने के बाद में पीछे हमारे पास में क्या लवणीयता की एक सफेद लवण है, इस लवण की एक सफेद चादर है, वो चादर बिछ जाती है और इस सफेद चादर को ही क्या बोला जाता है, रे कलर या ऊसर के नाम से इसको जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है भाई, रे कलर या ऊसर के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। तो ये हमारे पास में आती है लवणीयता, इस लवणीयता की समस्या। तीसरी बड़ी बात है, जिस प्रकार से हमने पॉजिटिविटी में देखा था ना कि भाई इंदिरा गांधी नहर है, इस वजह से पानी की उपलब्धता है तो अच्छा पानी लगता, तो पहले कंटीली झाड़ियां और छोटी पत्तियों वाली वनस्पति केवल यहाँ पर पनपती थी। अब जब यहाँ पर पानी देंगे तो यहाँ पर क्या है, अच्छी वनस्पति उगती है। तो अच्छी वनस्पति या बड़े बड़े वृक्ष है, जैसे आम के पेड़ है या फिर अनार है, अनार की अच्छी खासी खेती होती है पश्चिमी राजस्थान में, ठीक है। तो ये सारी की सारी खेती होती है। इस वजह से जो यहाँ पर झाड़ियां या मरुस्थलीकरण वाली जो जैव विविधता या पेड़ पौधे या पादप जो होते थे, छोटी पत्तियों के पादप, उनको क्या नुकसान हो रहा है, उनकी संख्या, उन संख्या में कमी और कमी देखने को मिल रही है। तो ये एक इसका क्या है, नेगेटिव पॉइंट है, वो नेगेटिव पॉइंट देखने को मिलता है। अगली हमारे पास में कैनाल प्रोजेक्ट आता है जिसका नाम है गंग नहर। उम्मीद करता हूं इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट आपकी समझ में आ ही गया होगा। अब देखो बड़ी बड़ी परियोजनाओं में से कौन कौन सी और परियोजना है जो आपको पढ़नी बनती है, ठीक है, उनको हम एक बार कवर है कवर करते हुए आगे चलेंगे। चलिए भाई, तो हमारे पास में एक बड़ा प्रोजेक्ट आता है जिसका नाम है गंग नहर, ठीक है। तो गंग नहर के बारे में क्या क्या बातें बनती है वो देखो मित्रों। इस गंग नहर के बारे में क्या कहा जाता है, राजस्थान है, इस राजस्थान की पहली बहुउद्देशीय परियोजना के रूप में इसको जाना जाता है। इसका निर्माण है, निर्माण के बारे में आपको कोई पूछे तो इसका निर्माण किसने करवाया है, महाराजा गंगा सिंह साहब के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया है। निर्माण करने वाला जो इंजीनियर था उसका नाम कंवर सेन आता है और इसका निर्माण 1927 से 1927 में इसका निर्माण है वो प्रारंभ किया गया था। इस नहर की कुल लंबाई पंजाब, इस पंजाब में एक जगह पड़ती है जिसका नाम है हुसैनी वाला। कौन सी जगह भाई? वहां से सतलज नदी, सतलज नदी से इस नहर को निकाला गया है। गंगानगर है, इस गंगानगर में यह नदी आती है। राजस्थान की हम बात करें तो राजस्थान में केवल और केवल 17 किलोमीटर इसकी लंबाई है और लंबाई देखने को मिलती है। टोटल अगर इसकी लंबाई की बात करें तो एक किलोमीटर इसकी लंबाई है, वो लंबाई हमारे पास में आती है। अब देखो भाई, जब इसकी लंबाई केवल गंगानगर में है तो आपसे कोई पूछ ले कि सबसे ज्यादा गंग नहर है, इस गंग नहर से लाभान्वित जिला कौन सा है, तो आपको गंगानगर है, वो गंगानगर अपना सबसे ज्यादा लाभान्वित जिला, वो लाभान्वित जिले के रूप में जाना जाता है। फिर आपके देखिएगा यह गंग नहर है, इस पर चार हमारे पास में प्रमुख लिफ्ट कैनाल है, उस लिफ्ट कैनालों का निर्माण किया गया है। जिस प्रकार से इंदिरा गांधी में सात लिफ्ट कैनाल बनाई गई है, उसी प्रकार से यहाँ पर कितनी लिफ्ट कैनाल है, चार, जिसमें से एक का नाम है करणी, एक का नाम है समीजा, एक का नाम है लालगढ़ और एक का नाम है लक्ष्मी नारायण। तो ये चार लिफ्ट कैनाल है, करणी, समीजा। आपसे पूछा जा सकता है निम्न में से कौन सी लिफ्ट कैनाल है वो गंग नहर पर स्थित नहीं है या इंदिरा गांधी नहर पर स्थित नहीं है, ठीक है। तो ऐसा करके पूछा जा सकता है, या कौन सा है, लालगढ़ और एक आता लक्ष्मी नारायण। तो ये हमारे पास में चार लिफ्ट कैनाल है, वो चार लिफ्ट कैनालों का निर्माण किया गया इंदिरा गांधी नहर है इस पर। मित्रों इसके बारे में एक खास बात है कि महाराजा गंगा सिंह ने इस कैनाल का निर्माण करवाया था। तो ये हमारे पास में राजस्थान है, इस राजस्थान की पहली मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट के रूप में जानी जाती है। और साथ ही साथ में विश्व में अगर पहली बार किसी को पक्का सीमेंटेड या पक्का जो नहर है उस नहर का निर्माण कहीं करवाया गया हो तो महाराजा गंगा सिंह के द्वारा ही इस नहर का निर्माण करवाया गया था। एक बार आप यहां से चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। फिर आगे हम बढ़ते हैं। तो महाराजा गंगा सिंह के द्वारा इसका निर्माण सतलज नदी इस पर करवाया गया था। 1927 में इसका निर्माण करवाया था। विश्व की पहली पक्की नहर है। और जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक भारत का भागीरथ है, इस भागीरथ की संज्ञा किसको दी थी, इसी नहर की वजह से इनको ये संज्ञा और संज्ञा दी गई थी। तो ये भी बात है एक आप याद रखिएगा, एग्जाम है, इस एग्जाम में आपको ये बात पूछी जा सकती है भाई। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं मित्रों, आगे देखिएगा, यहां पर देखिएगा श्रीनगर को सबसे ज्यादा लाभान्वित किया जाता है, श्री गंगानगर को। और इसके अलावा चार लिफ्ट कैनाल है, करणी, लक्ष्मी नारायण, समीजा और लालगढ़, ठीक है। श्री गंगानगर है, इस गंगानगर में सर्वाधिक सिंचाई और सिंचाई की जाती है भाई, ठीक है। नहरों से सबसे ज्यादा सिंचाई की जाती है, अलग से अपने पढ़ा था तो की जाएगी क्योंकि यहाँ पर नहर है, उस नहर गंग नहर है, उसका निर्माण सबसे पहले किया गया था। फिर अगला आता है आपका मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट में नर्मदा नहर है। इस नर्मदा नहर एक वृद्ध परियोजना के रूप में जाना जाता है, काफी बड़ा कमांड एरिया इसके द्वारा सिंचित एवं सिंचित किया जाता है। तो यहाँ पर देखो ये मध्य प्रदेश, इस मध्य प्रदेश से ये नदी निकलती है और ये जो नदी जहां से निकलती है उसका नाम है अमरकंटक से ये नदी निकलती है। कहां से निकलती है भाई?
अमरकंटक। और अमरकंटक कहां पर पड़ता है? एमपी है, एमपी से ये नदी निकलती है। यहां से निकलने के बाद गुजरात, इस गुजरात में इस नदी, इस नदी पर एक सरदार सरोवर नामक डैम है, इस डैम का निर्माण किया गया है। और इस डैम के पास में सरदार सरोवर बांध है, इस बांध के पास में सरदार सरोवर जलाशय, इस जलाशय का निर्माण किया गया। फिर यहाँ से इसका जो पानी है, पानी आगे कहाँ पर भेजा जाता है? राजस्थान है, इस राजस्थान के अंदर इसकी सप्लाई और सप्लाई की जाती है भाई, ठीक है। इसका जो निर्माण है वो राजस्थान और प्लस राजस्थान के साथ में गुजरात, इन दोनों के सहयोग है, कॉपरेशन से, इसका सहयोग से इसका निर्माण किया गया। और 2008 में सीधा पूछा जा सकता है कि कब निर्माण किया गया या कब इसको स्टार्ट किया गया, 2008 या 2008 में इसका निर्माण किया गया था, ठीक है। फिर राजस्थान, इस राजस्थान में लाभान्वित जिलों के बारे में बात करें, देखो वैसे तो इस कैनाल की पूरी लंबाई यहाँ पर देख लो, चलो मैं यहाँ पर एक नया पेज लेके फिर आपको बता दूंगा ताकि आपको इजी रहेगा समझने के लिए। यहाँ पर हमारे पास में, चलो भाई, तो यहाँ से देखो ये आपके है वो राजस्थान की, जैसे कि ये फोटो आ गई आपके राजस्थान में। यहाँ पर देखो ये नदी आ रही है, ये आपके नदी कहाँ से आ रही है भाई? अमरकंटक से आ रही है। अमरकंटक, अमरकंटक कहाँ पर है? स्पष्ट दिख रहा होगा आपको, अमरकंटक है एमपी में। कलर चेंज करूंगा, चलो भाई येलो कर लेते हैं, येलो थोड़ा सा अच्छा दिखता है, ठीक है। तो यहां से ये नदी इस प्रकार से जा रही थी और गुजरात, इस गुजरात में सरदार सरोवर डैम का निर्माण किया है। और यहां से हमारे पास में एक नहर निकाली गई है जिसको नर्मदा कैनाल के नाम से जाना जाता है। इसकी टोटल लंबाई की अगर हम बात करें तो 532 किलोमीटर, कितनी लंबाई आती है भाई? 532 किलोमीटर इसकी लंबाई और लंबाई देखने को मिलती है, जिसमें से राजस्थान में इसकी लंबाई है चौहत्तर किलोमीटर। कितने किलोमीटर है भाई? राजस्थान में चौहत्तर, और इस चौहत्तर में से पैंसठ किलोमीटर की जो लंबाई है वो आपकी पड़ती है जालोर में। कहां पर है भाई? जालोर में। और बाकी जो 9 किलोमीटर जो इसकी लंबाई बची है उसका जो डिस्टेंस कहां पर कवर करती है आपकी बाड़मेर, इस बाड़मेर में 9 किलोमीटर इसका विस्तार है, एक्सटेंशन देखने को मिलता है, ठीक है। यानी कि इससे कोई पूछ ले कि नर्मदा कैनाल से मैक्सिमम टू मैक्सिमम लाभान्वित जिला कौन सा है, तो मैक्सिमम लाभान्वित कौन सा होगा भाई? ये होगा जालोर। सीधी सी बात है, जहां पर जितनी ज्यादा लंबाई होगी, अब इसमें लंबाई भी ज्यादा है, प्लस सबसे अधिक अगर लिफ्ट कैनाल की बात करें वो भी तीन बनाई गई और तीनों तीनों जालोर, इस जालोर के अंदर बनाई गई है। वही मित्रों अगर इसकी गांव की बात करें तो ये जो जहां से इंटर होती है, ठीक है, इस इंटर वाले गांव को सीलू गांव के नाम से जाना जाता है। किस गांव के नाम से जाना जाता है? इसलिए कहा जाता है नर्मदा नहर, इस नर्मदा नहर का प्रवेश द्वार कहा जाता है। कौन सा द्वार कहा जाता है? प्रवेश द्वार। और ये कहां पर है? जालोर के सीलू गांव में, सीलू गांव के अंदर इसका प्रवेश द्वार स्थित माना जाता है, ठीक है भाई। तो बाकी देखिएगा ये जो बाकी बची है उसकी लंबाई आती है चार सौ अट्ठावन किलोमीटर इसकी लंबाई आती है।
तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। तो जालोर में हमारे पास में तीन इस पर क्या बनाई गई है, लिफ्ट कैनाल है, तीन लिफ्ट कैनाल बनाई गई है। तो कौन कौन सी इस पे लिफ्ट कैनाल है उसके नाम यहां से आप देखिएगा। सांचोर, पनोरिया और भादरिया नाम से इस पर तीन लिफ्ट है और लिफ्ट इसमें निकाली गई है। कौन कौन सी भाई? तो यहां से देखो, एक का नाम है पनोरिया, एक का नाम है भादरिया, एक का नाम है सांचोर, एक का नाम है भादरिया। तो ये हमारे पास में इसमें कितनी कैनाल बनाई हुई है, टोटल तीन लिफ्ट कैनाल है। लिफ्ट कैनाल का निर्माण कौन सी नदी पर किया गया है? नर्मदा नदी। इस नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर डैम से एक नहर निकाली गई है, नर्मदा नहर। उस नर्मदा नहर में जालोर, इस जालोर में ये तीन जो हमारे लिफ्ट कैनाल है, इस लिफ्ट कैनाल का निर्माण किया गया। एक बार एग्जाम में पूछा हुआ भाई जालोर में इसकी लंबाई कितनी है, तो याद रखिएगा पैंसठ किलोमीटर। फिर एक खास बात है कि ये भारत की पहली नहर है या भारत की पहली परियोजना जिसमें ड्रिप इरिगेशन, बूंद बूंद सिंचाई और स्प्रिंकलर जो सिंचाई है उसको अनिवार्य रूप से लागू है, लागू कर दिया कि कंपलसरी है, इसका प्रयोग आपको करना ही करना पड़ेगा। तो ये भी सवाल आपसे यहाँ पर पूछा जाता है। तो ये देखिएगा, और इस नहर से कुल जो आपका सिंचित क्षेत्र है वो दो पॉइंट छियालीस लाख हेक्टेयर भूमि है। इस भूमि को सिंचाई और सिंचाई किससे की जाती है भाई? ये हमारे नर्मदा कैनाल, इस नर्मदा कैनाल से की जाती है। दो हज़ार आठ में वसुंधरा राजे जो साहब है इनकी सरकार के समय इसको स्टार्ट है वो स्टार्ट किया गया था भाई। तो ये आपकी देखिए वो इसकी लेंथ है, वो लेंथ आपके मिल जाएगी। सांचोर, भादरिया और पनोरिया नामक जो यहाँ पर क्या है लिफ्ट है, वो लिफ्टों का निर्माण इस पर किया गया भाई। चलो भाई अब देखो ये नर्मदा नदी, इस नर्मदा नदी का विस्तृत डायग्राम है वो आपके सामने है। अमरकंटक है, इस अमरकंटक से निकलता है, भेड़ा घाट इस पर स्थित है भाई, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तुआ बांध है उसका निर्माण इस पर किया गया है। नर्मदा की सहायक नदियां हैं उस पर इसमें तवा बांध का निर्माण किया गया, ठीक है। तो ये हमारे पास में महाराष्ट्र को भी इससे लाभ होता है, एमपी को भी इससे लाभ होता है, गुजरात को लाभ होता है और राजस्थान को भी इससे लाभान्वित है, लाभान्वित किया जाता है। बाकी नर्मदा नहर है, इससे गुजरात और राजस्थान है, इन दोनों को लाभान्वित है, वो लाभान्वित किया जाता है। फिर आपके देखो छुटपुट दो नहरें हैं, वो नहरें वैसे तो मैंने आपको सात की सात ही बता दी, और आप चाहो तो एक बार और फिर से मैं आपको कवर है वहां यहाँ कवर कर देता हूं। देखो किस प्रकार से दो नहरों के नाम कौन कौन से आते हैं। तो दो नहरों में से एक तो देखो आपके भरतपुर है, इस भरतपुर की दो नहरें थी, तो एक का नाम आता है गुड़गांव नहर, और ये गुड़गांव नहर है, इस गुड़गांव नहर को एक और नाम दिया जाता है, वो है यमुना नहर। कौन सी नहर है भाई? यमुना नहर। तो ये जो नहर है वो नहर कौन सी नदी पर बनी हुई है? तो नदी हमारे पास में आती है यमुना नदी, और फिर अगर सहयोग की बात करें, कॉपरेशन, सहयोग किसके द्वारा किया गया भाई, तो सहयोग एक तो राजस्थान है और राजस्थान के साथ हमारे पास में हरियाणा, तो राजस्थान प्लस हरियाणा की ये संयुक्त परियोजना के रूप में जानी जाती है। फिर दूसरी परियोजना है वो हमारे पास में किसकी आती है, भरतपुर नहर के नाम से, जो राजस्थान और यूपी की संयुक्त परियोजना है, भरतपुर नहर। ये भरतपुर नहर है वो कौन सी नदी पर है, ये भी आपकी यमुना नदी पर बनी हुई, याद रखना कौन सी नदी पर है मेरे प्यारे साथियों, यमुना नदी पर। यमुना नदी के साथ साथ इसका पूछ ले कि किस देश के सहयोग से ये स्थापित की गई है, तो सहयोग कौन सा है, राजस्थान प्लस यूपी, तो यूपी के सहयोग से इसका निर्माण है वो निर्माण किया गया है। इसका राजस्थान और हरियाणा के सहयोग से निर्माण और निर्माण किया गया है। दोनों परियोजना से अगर आपसे ये पूछते तो मैक्सिमम लाभान्वित, या ये सवाल जनरली पूछा जाता है भाई सर्वाधिक लाभान्वित जिला, तो मैक्सिमम लाभ किसको मिलता है, भरतपुर है। इस भरतपुर को आपको सबसे अधिक लाभ है। गुड़गांव नहर, यमुना नहर या भरतपुर नहर से लाभान्वित लाभान्वित किया जाता है। तो ये दो अच्छे सवाल इन नहरों के बारे में भी आपको एग्जाम में, इस एग्जाम में पूछा जा सकता। तो विशेष रूप से इन दोनों प्रोजेक्ट है, इसका भी आप ध्यान रखिएगा मित्रों। आगे देखिएगा, एक बहुत ही ज्यादा लंबे समय से चर्चा है, वो चर्चा में रहा है। ये जो प्रोजेक्ट है, एक बार मैप है, इस मैप में आप देख लीजिए अच्छे से, शानदार सवाल है, वो शानदार सवाल आपसे यहाँ से पूछे जाने की संभावना है, वो संभावना बनती है भाई। तो देखो इस मैप के अंदर आपको दिख रहा है पूर्वी eastern eastern Rajasthan canal project के नाम से बहुत ज्यादा ये चर्चा में, वो चर्चा में रहा है भाई, ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट। क्या खास बात है इस प्रोजेक्ट की, तो इस प्रोजेक्ट की खास बात यह है कि भाई गहलोत सरकार है वो लगातार इस प्रोजेक्ट की डिमांड कर रही है कि भाई इसको जो राष्ट्रीय प्रोजेक्ट है, इस राष्ट्रीय प्रोजेक्ट के रूप में इसकी घोषणा है वो की जानी चाहिए। राष्ट्रीय प्रोजेक्ट, बतौर राष्ट्रीय प्रोजेक्ट है, इसको संज्ञा दी जानी चाहिए। उससे क्या होता है भाई, राष्ट्रीय प्रोजेक्ट के, राष्ट्रीय प्रोजेक्ट की संज्ञा देने से जो केंद्र सरकार के उसका इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पर ज्यादा होगा, ठीक है, ताकि इसको अच्छे से डेवलप है, अच्छे से डेवलप किया जा सकता है। बाकी देखिएगा पॉलिटिकल इश्यूज भी है, आ, किस प्रकार से होता है, क्या होता है। तो यहाँ पर अपन जो समझते हैं वो समझने वाली चीज हमारे सामने क्या आती है कि इसमें क्या क्या खास बातें हैं। तो ईस्टर्न राजस्थान ये आर एस 2018 मुख्य परीक्षा में भी पूछा हुआ है, तो अच्छा सवाल बनता है। तो इस प्रोजेक्ट का कुल जो लागत है वो हमारे पास में लगभग अप्रोक्सीमेट अगर हम बात करें इस प्रोजेक्ट के कुल खर्च की तो साढ़े तेरह सौ, साढ़े तेरह सौ नहीं, साढ़े सैंतीस हजार करोड़ इसका जो बजट है या इतना खर्च है, वो खर्च का इसमें अनुमान है, अनुमान लगाया जा रहा है। साथ में ये जो प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट में राजस्थान के कुल तेरह जिले हैं, उन तेरह जिलों को, तेरह जिलों की लगभग छब्बीस, तेरह जिलों की लगभग छब्बीस वृद्ध और मध्यम जो सिंचाई परियोजना उसको क्या है जोड़ा जाएगा। किसमें? 26 वृद्ध और मध्यम जो बांध है, इस बांध को इस प्रोजेक्ट है या इस परियोजना, इस परियोजना के तहत एक दूसरे को कनेक्ट है वो कनेक्ट किया जाएगा। तो यहां पर लिख दूं मध्यम प्लस वृद्ध, इन सिंचाई परियोजनाओं को इसमें क्या किया जाएगा, जोड़ा जाने का ये प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट है। मित्रों देखिएगा ये जो हमारे पास में चंबल नदी है, उस चंबल नदी और इसकी जितनी भी आसपास की जो इसकी सहायक नदियां हैं, जिसमें से देखिएगा मोटा मोटी मानसून है, इस मानसून के समय चंबल नदी है। चंबल नदी तो वैसे राजस्थान की बारहमासी नदी है, लेकिन बाकी जो छोटी मोटी नदियां हैं ना, इसकी सहायक नदियां, जैसे कि आपकी बनास नदी है, बनास नदी के अलावा पार्वती नदी है, काली सिंध नदी है, ठीक है, इसके अलावा आपकी और नदी है, गंभीर नदी है, ठीक है, गंभीर नदी है, मेज नदी है, चाकन नदी है, कुन्नू नदी है, कुनाल नदी है, ये सारी की सारी जो नदियां हैं ना, ये नदियां बेसिकली हमारे पास में मानसून है, इस मानसून के अंदर पानी और पानी लाती है। अगर इन सारी की सारी नदियों को एक दूसरे से जोड़ दिया जाए तो यहाँ पर अच्छा खासा पानी और पानी उपलब्ध हो जाएगा और इस उपलब्ध पानी से राजस्थान, इस राजस्थान का ये वाला जो एरिया है, लगभग हमारे पास में राजस्थान के कुल एरिया का तेईस पॉइंट सड़सठ परसेंट जो एरिया है वो कंट्रीब्यूट करता है। इतने एरिया में जो राजस्थान की कुल जनसंख्या जो निवास करती है, लगभग इकतालीस पॉइंट तेरह परसेंट जो जनसंख्या यहाँ पर निवास करती है, उसको लाभ है, वो लाभ मिलेगा। और टोटल अगर हम बात करें इससे सिंचित जो क्षेत्र है, लगभग दो दशमलव आठ लाख हेक्टर को इससे सिंचाई है, वो सिंचाई की सुविधा उपलब्ध होगी। तो ये कुल मिला के यहाँ पर इसके लाभ है, वो लाभ के बारे में हमने बात कर ली। ये हमारे पास में क्षेत्र है, कुल क्षेत्र आता है, और ये हमारे पास में यहाँ पर निवास करने वाली जनसंख्या, उस जनसंख्या के डेटा हमारे पास में आते हैं। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप, ताकि आपको पता पता चल जाए। बाणगंगा है, इन सभी नदियों का अतिरिक्त पानी इन नदियों से जोड़कर हमारे पास में आगे है, ये जो पूर्वी क्षेत्र है या पूर्वी मैदानी क्षेत्र है, यहाँ पर पेयजल और सिंचाई है, भूमि पर सिंचाई, सिंचाई की सुविधा, उस सुविधा उपलब्ध करवाई जा सकती है। तो इस प्रकार से एक बड़े प्रोजेक्ट के रूप में इसको जाना जाता है और ये हमारे पास में ईस्टर्न कैनाल प्रोजेक्ट के रूप में इसको जाना जाता है। और इसको लगातार किसकी डिमांड कर की जा रही है भाई इसको, और राष्ट्रीय प्रोजेक्ट के रूप में या राष्ट्रीय परियोजना का घोषित करने की परियोजना बनाई जा रही है। अगला जो हमारे पास में आता है वो इसी से जुड़ा हुआ आपका जो हमारा eastern canal, eastern Rajasthan canal project है, इसी प्रोजेक्ट से जुड़ा हुआ एक बैराज है, एक बांध है जिसका नाम है नेवनेरा बांध या बैराज। इसका निर्माण किया जा रहा है। ये आपका कहां पर निर्माण किया जा रहा है? कोटा के अंदर किया जा रहा है। कोटा के अंदर ये जो हमारे चंबल नदी है, इसकी सहायक नदी आती है जिसका नाम है काली सिंध। कौन सी नदी है भाई? काली सिंध है। इस काली सिंध पूछा जा सकता है भाई कौन सी नदी पर इसका निर्माण है किया जा रहा है, तो काली सिंध नदी है, इस नदी पर इसका निर्माण है, वो निर्माण किया जा रहा है, कोटा में किया जा रहा है। और ये ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट से जुड़ा हुआ परियोजना के रूप में जाना जाता। तो ये एक इसी का ही भाग माना जाता है। फिर मित्रों हमारे पास में झालावाड़, इस झालावाड़ की एक और वृद्ध परियोजना आती है। ये भी हमारे पास में जो चंबल नदी, इस चंबल नदी की सहायक नदी है परवन नदी, और यह परियोजना परियोजना कहाँ पर है? झालावाड़, इस झालावाड़ के अंदर इसका निर्माणाधीन है, वो परियोजना के रूप में इसको जाना जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से झालावाड़ है, कोटा है, बारां है, इन सारे वाले क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में पेयजल की और सिंचाई की सुविधा, उस सुविधा इसे परवन वृद्ध परियोजना है या परवन परियोजना के माध्यम से जो लाभ है वो लाभ मिलेगा भाई, ठीक है। तो ये भी हमारे पास में परवन वृद्ध परियोजना है, ये भी किसका पार्ट है? ये भी हमारे पास में eastern canal, eastern Rajasthan canal project के एक भाग के रूप में जाना जाता है। तो मित्रों यहाँ तक हमारे पास में जितनी भी परियोजनाएं थी, परियोजना के बारे में हमने चर्चा कर ली। अब मैं एक ही लिस्ट में आपको सारे राजस्थान, इस राजस्थान में कौन-कौन से जिलों में कौन-कौन सी परियोजना संचालित है उनके बारे में मैं आपको एक मैप है, इस मैप में बता देता हूं, ठीक है भाई। तो यहां पर देखो आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, तो आप मेरे साथ साथ आप चाहो तो इसको बना सकते हो, ठीक है। चलिए मित्रों, तो यहां पर आप सबसे पहले देखो, आ, ये हाड़ौती वाला जो क्षेत्र है ना, यहाँ पर अच्छी खासी परियोजना परियोजना संचालित है। तो कौन कौन सी परियोजना संचालित है, तो सबसे पहले हम यहाँ झालावाड़, इस झालावाड़ में देखते हैं, ठीक है। तो झालावाड़ में आपकी परियोजना, परियोजना में से एक का नाम आता है भीम सागर। मेरे साथ साथ लिखते रहिएगा आप, भीम सागर। फिर भीम सागर के बाद में एक परियोजना आता है जिसका नाम है छापी। छापी के बाद में एक परियोजना जिसका नाम है रेवा या रेवदर नाम से भी आपको कहीं कहीं नाम है मिल जाएगा। फिर आती है गागरिन। फिर एक परियोजना आता है चौली या चवली, इसका नाम चवली के नाम से भी इसका नाम है। मैं आप अभी साइड में हो जाऊंगा, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। इसके अलावा देखिएगा भीमसागर के अलावा एक आती है काली सिंध। काली सिंध के अलावा एक आती है आपके पीपलादा। पीपलादा तो आती है सवाई माधोपुर में, यहां पर है पीपलाद, पीपलाद। तो ये हमारे पास में तीन, तीन, छह, सात परियोजनाएं, सात बड़ी परियोजनाएं जो कहां पर स्थित है, झालावाड़ में स्थित है। कहां पर है, ये जगह का नाम क्या है, झालावाड़ है भाई। झालावाड़ के जस्ट आप ऊपर देखोगे तो ये वाली जो जगह है, इस जगह का नाम है बारां। इस जगह का नाम क्या है, बारां। बारां के अंतर्गत कौन कौन सी परियोजना है ये आप यहां पर लिख दीजिएगा, ऐसे लिखिएगा बारां। तो बारां के अंदर कौन कौन सी परियोजना संचालित है वो आप एक बार लिखिएगा। तो कौन कौन सी परियोजना मित्रों, तो बारां में एक तो आपकी आती है बेंथाली। कौन सी आती है भाई, बेंथाली।
बेंथाली के अलावा एक आती है परवन। परवन वैसे जो बहुउद्देशीय परियोजना या वरद परियोजना वो तो आपके झालावाड़ में है। वैसे परवन परियोजना एक लघु सिंचाई परियोजना की बात करें तो वह कहां पर पड़ती है? बारह इस बारह में पड़ती है। फिर एक है विलास, विलास के अलावा एक पड़ती अभी इकोनॉमिक सर्वे में काफी चर्चा में हथियादे, हथियादे सिंचाई परियोजना के रूप में इसको जाना जाता है। फिर एक परियोजना आती है जिसका नाम है ल्यासी। तो ये हमारे पास में लगभग तीन दो पांच, पांच परियोजना वो कहाँ की है? बारह जिले की सिंचाई परियोजना के रूप में आपके जानी जाती है। फिर हम देखते हैं कोटा, आपके इधर आता है कोटा। तो कोटा की सिंचाई परियोजना, इस कोटा में कौन कौन सी सिंचाई परियोजना, यहां पर नाम लिख दूं कोटा। तो कोटा में आपकी जो सिंचाई परियोजना उसमें मोटा मोटी में जो नाम आता है, एक आता है हरीश चंद्र, हरीश चंद्र, हरीश चंद्र के बाद में गोपालपुरा, गोपालपुरा के बाद में एक आती है सावण भादो, सावण भादो नामक परियोजना को जाना जाता है, वो कोटा में स्थित है। सावण भादो के बाद में एक परियोजना जिसका नाम है, सावण भादो के बाद में एक परियोजना जिसका नाम है आलनिया। क्या नाम आता है? एक मिनट, यहां पर इसका नाम क्या था? आलनिया के नाम से, ये नाम थोड़ा सा गलत लिख गया भाई, यहां लिख देता हूं आलनिया। क्या नाम आता है भाई? आलनिया, आलनिया। और एक यहां पर है जिसका नाम है तकली। तो ये कुल मिला के हमारे पास में पांच परियोजना है, ये प्रमुख पांच परियोजना। और एक हमारे पास में अभी मैंने बताया था विस्तार से, नवनेरा नामक जो बैराज है वो बैराज भी कहां पर स्थित है? कोटा, इस कोटा में स्थित है। तो ये पांच बड़ी परियोजना, परियोजना कहां पर स्थित है भाई? आपके कोटा में स्थित है। इसके बाद में एक यहाँ पर कोटा के पास में एक जगह आती है जिसका नाम है आपका बूंदी। तो यहाँ पर बूंदी में देखें क्या, बूंदी में कौन कौन सी परियोजना संचालित है, तो इसका नाम आता है आपका बूंदी। बूंदी की सिंचाई परियोजना में कौन कौन सी आती है? तो बूंदी में एक तो आपकी है डाकण, डाकण नहीं भाई चाकण, चाकण के बाद में एक आती है गरदड़ा। गरदड़ा एक एंशिएंट सिविलाइजेशन के रूप में भी जाना जाता है। गरदड़ा आपके जो एग्जाम हुआ था एलडीसी 2016 उसमें भी इसके बारे में पूछा गया था, ठीक है। एक आती है मेज, वैसे मेज है वो तो आती है आपके बूंदी के अंदर सिंचाई परियोजना के रूप में, और एक आता है मेजा डैम, वो आपका कोठारी नदी है, उस कोठारी नदी भीलवाड़ा के अंदर स्थित है। कहां पर है? भीलवाड़ा में स्थित है। फिर यहां पर एक आती है जिसका नाम है गूढ़ा, घोड़ा परियोजना और एक आती है जिगजिग परियोजना के रूप में जाना जाता है। तो ये पांच परियोजना कहां पर स्थित है? जिगजिग। ये पांच परियोजना आपकी स्थित है बूंदी में। कहां पर स्थित है मेरे प्यारे साथियों? तो हमने हाड़ौती वाला जो क्षेत्र है, इस हाड़ौती में जो चार बड़े जिले आते हैं, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़, इसकी जो हमने परियोजना है वो कौन कौन सी मध्यम और लघु सिंचाई परियोजना है, इनके बारे में हमने चर्चा की। अब आगे देखिएगा और हम बाकी जिले, इन बाकी जिलों में कौन कौन सी सिंचाई परियोजना है इस पर चर्चा करते भाई। तो चलिए अगली स्लाइड पर मूव ऑन करते हैं। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, मेरे हाथ से लिखा हुआ पीडीएफ है वो भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो फिर यहां पर देखिएगा, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो बूंदी के बाद में ये वाला है सवाई माधोपुर, और सवाई माधोपुर में हमारे पास में कौन कौन सी परियोजना है वो देखो। सवाई माधोपुर, इसमें हमारे पास में परियोजना में एक तो आता है ईसरदा, कौन सा दा? ईसरदा। ईसरदा के अलावा एक आती इंदिरा गांधी लिफ्ट, इंदिरा गांधी लिफ्ट। तो ये दोनों दोनों हमारे पास में कहां पर आती है? आ, सवाई माधोपुर में। एक बड़ा प्रोजेक्ट है वो सवाई माधोपुर में स्थित है, जिसका आपको नाम पता होगा ईसरदा। क्या नाम आता भाई? ईसरदा। एक आता बीसलपुर, बीसलपुर यहां पर नहीं है, वो टोंक में है। ईसरदा कहां पर है? यहां पर है, सवाई माधोपुर है, सवाई माधोपुर के अंदर स्थित है। एक परियोजना और आती है जो दौसा और सवाई माधोपुर इन दोनों में स्थित है, जिसका नाम है मोरेल। क्या नाम है? मोरेल के नाम से इसको जाना जाता है। कोष्टक में लिख दूं सवाई माधोपुर और दौसा, ठीक है। तो एक नदी है, उस नदी का भी नाम है भाई दौसा, उस दौसा से सवाई माधोपुर के अंदर यह नदी है, वो नदी आती है। तो ये प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट के बारे में ध्यान रखिएगा। मोरेल, ईसरदा, ईसरदा दो बार लिख दिया गया भाई अपन ने। इंदिरा गांधी, एक का नाम है पीपलादा, ईसरदा की जगह आप <clears throat> Piplada, पीपलादे वो तो आपका है कहां पर? झालावाड़ में, और पीपलादा है वो आपका कहां पर स्थित है? पीपलादा आपका है वो सवाई माधोपुर में। तो यहां पर आप लिख दीजिएगा पीपलादा, पीपलादा के नाम से इसको। तो मोरेल, ईसरदा, पीपलादा और इंदिरा गांधी लिफ्ट जो परियोजना, ये जो हमारे पास में मोटा मोटी चार परियोजना वो कहां पर है? सवाई माधोपुर, इस सवाई माधोपुर के अंदर स्थित है। इसके बाद में पांच ऐसे प्रोजेक्ट है जो हमारे पास में कहां पर है? दौसा, ये दौसा वाला जो क्षेत्र है इसमें चार प्रोजेक्ट है मोटा मोटी, वो चार प्रोजेक्ट कौन से उनके बारे में देखिएगा, साथ साथ में लिखते रहिएगा। तो ये हमारे पास में आता दोस, दौसा, और दौसे की हमारे पास में कौन कौन से प्रोजेक्ट है वो देखो भाई। एक आता माधो सागर, कौन सा सागर? माधो सागर। एक आता आपका रेडियो सागर, रेडियो सागर के बाद में एक चिरमरी और एक का नाम है झिलमिली। क्या नाम है भाई? चिरमिरी और एक का नाम है झिरमिरी, झिलमिली। तो ये हमारे पास में चार प्रोजेक्ट है जो माधो सागर, रेडियो सागर, चिरमरी और झिलमिली, ये कहां पर स्थित है? दौसा है। इस दौसा में इनकी स्थिति देखने को मिलती है। तो ये तो हमारे पास में मोटा मोटी जो प्रोजेक्ट है, इन प्रोजेक्टों के बारे में हमने देख लिया। अब छुटपुट राजस्थान है, इस राजस्थान में और कौन कौन से प्रोजेक्ट स्थित है उनका देखो। ये आपका अजमेर, अजमेर में एक प्रोजेक्ट स्थित है जिसका नाम है नारायण सागर। क्या नाम है? नारायण सागर। तो नारायण सागर प्रोजेक्ट कहां पर स्थित है? अजमेर, इस अजमेर के अंदर आपका स्थित है। फिर आपका ये आता है चित्तौड़। चित्तौड़ के अंदर एक प्रोजेक्ट स्थित है जिसका नाम है ओराई। क्या नाम है? ओराई नदी पर स्थित है। ओराई बांध के रूप में कहां पर स्थित है? चित्तौड़ है, इस चित्तौड़ में स्थित है। फिर ये आता आपका डूंगरपुर और ये आता बांसवाड़ा। बांसवाड़ा के अंदर एक नदी आती है अनास नदी, तो इस पर कौन सा प्रोजेक्ट स्थित है? अनास प्रोजेक्ट, इस अनास प्रोजेक्ट के रूप में जाना जाता है। फिर यहाँ पर देखो ये वाला जो है जिला, इसका नाम है धौलपुर, और धौलपुर के अंदर हमारे पास में एक वृद्ध परियोजना जिसका नाम है धौलपुर लिफ्ट। क्या नाम है? धौलपुर लिफ्ट। धौलपुर लिफ्ट एक वृद्ध परियोजना के रूप में जाना जाता है। फिर हमारे पास में एक और धौलपुर है, इसमें एक परियोजना और है जिसका नाम है पार्वती। क्या नाम है भाई? पार्वती नदी। इस पार्वती नदी पर एक प्रोजेक्ट स्थित है जिसका नाम है आ, वो भी कहां पर स्थित है? धौलपुर, इस धौलपुर में स्थित है। अब देखो इसके बाद में इधर आते हैं थोड़ा सा, उदयपुर के बाद में ये वाला आता है सिरोही। सिरोही का एक बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट है, बत्तीस नाला प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता है। कितने नाला? बत्तीस नाला के नाम से प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट को जाना जाता। तो ये याद रखिएगा, ये कहां का स्थित है आपका? ये आपका सिरोही का। उदयपुर है, इस उदयपुर का है सोम कागदर। उदयपुर का एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है सोम कागदर। इसी सोम नदी के नाम से ही हमारे पास में डूंगरपुर, इस डूंगरपुर के अंदर एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है सोम कमला अंबा। क्या नाम है भाई? यहां पर एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है सोम कमला अंबा। सोम कमला अंबा ये कहां पर स्थित है भाई? डूंगरपुर, इस डूंगरपुर के अंदर इसकी स्थिति या लोकेशन है, वो लोकेशन देखने को मिलती है। फिर आपके जालोर है, इस जालोर में दो तीन चार प्रोजेक्ट स्थित है, उनके बारे में देखो तो जालोर आपका यहाँ पर है। जालोर के अंदर एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है बांकली प्रोजेक्ट। क्या नाम है भाई? थोड़ा सा पेन का कलर चेंज कर लूं ताकि आपको और ज्यादा क्लियरली दिखे, तो लाल कर लेते हैं। तो यहाँ पर जालोर है, इस जालोर के अंदर चार प्रोजेक्ट है जिसमें से एक का नाम क्या है? बांकली प्रोजेक्ट। क्या नाम है?
बांकली प्रोजेक्ट नाम है भाई। एक आपका जालोर में प्रोजेक्ट है जिसका नाम है बाड़ी सेंदड़ा नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? बाड़ी नदी, मांडी नदी पर बांडी सेंदड़ा नाम से जाना जाता है भाई। एक आपका जालोर है, इस जालोर के अंतर्गत सुकली नदी है, सुकली नदी पर है जो कहां पर स्थित है? सिरोही में भाई। सुकली नदी है उस, वो कहां पर है? सिरोही में। सुकली प्रोजेक्ट वो कहां पर है? सिरोही में स्थित है। तो एक आपके डूंगरपुर है सोम कमला अंबा, और एक सोम कमला अंबा के अलावा एक प्रोजेक्ट और था जिसका नाम आता है आपका भीखाबाई सागवाड़ा नामक से। किसका नाम आता भाई? भीखा। दूसरे पेन से लिखूं क्या अलग कलर से, ताकि ये भीखाबाई वाला अच्छे से आपको दिखे। तो इसका ये देखो भाई, भीखाबाई सेगवाड़ा नाम से इसको जाना जाता है। तो ये हमारे पास में मोटा मोटी राजस्थान है, इस राजस्थान के जितने भी प्रोजेक्ट हैं उन प्रोजेक्ट के बारे में हमने चर्चा कर ली भाई। आपको किसी का याद है तो कमेंट सेक्शन है, इस कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा सागवाड़ा। तो ये हमारे पास में राजस्थान है, इस राजस्थान की मोटा मोटी जितने भी प्रोजेक्ट हैं इन प्रोजेक्टों के बारे में हमने चर्चा है वो चर्चा कर ली, और आपको नोट डाउन है वो नोट डाउन भी करवा दिया। तो आपको अगर एक दो और प्रोजेक्ट आते हैं तो आप अपनी तरफ से याद कर लीजिएगा, और कमेंट सेक्शन है, इस कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो। तो चलिए एक आपकी टोंक के, इस टोंक का एक, एक टोंक के नाम से ही स्टार्ट होता है जिसका नाम है टोरडी प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता है। कौन से प्रोजेक्ट के नाम से भाई? ये आपका टोंक है, इस टोंक के अंदर एक प्रोजेक्ट है जिसको टोरडी प्रोजेक्ट कहा जाता है। कौन सा? टोरडी प्रोजेक्ट। ये कहां पर है? टोंक के, इस टोंक के अंदर स्थित माना जाता है। तो ये राजस्थान है, इस राजस्थान के मोटा मोटी जितने भी हमारे पास में प्रोजेक्ट थे इन प्रोजेक्टों के बारे में हमने बात की। उम्मीद करता हूं आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, या आप नोट डाउन है और मेरे साथ साथ नोट डाउन है वो नोट डाउन कर लिए होंगे। ठीक है भाई। तो इन प्रोजेक्ट है, इन प्रोजेक्टों से संबंधित आपके सवाल है वो सवाल पूछ सकते हैं, क्योंकि आपके सिलेबस में सीधा साधा मेंशन है वो मेंशन कर रखा है। सिंचाई परियोजना से लेकर आपसे सवाल है वो सवाल पूछा ही जाएगा। बाकी देखिएगा इसकी पूरी पूरी लिस्ट अगर आपको चाहिए तो आपको लिस्ट यहां से मिल जाएगी। ये यहां पर लिख दीजिएगा गरदड़ा। तो इस प्रकार से ये पूरी पूरी लिस्ट है वो लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जितनी भी हमारे पास में सिंचाई परियोजना है और सिंचाई परियोजना इनके साथ है वो साथ आप याद कर लीजिएगा। ठीक है भाई। तो ये सारी के सारे आपको लिस्ट है, कुल 35 के समथिंग आपको प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट लिखा हुआ। एक तो बंद बैरठा मैंने नहीं लिखवाया, जयसमंद नहीं लिखवाया, अजान बांध है वो मैंने आपको नहीं लिखा। तो ये आप यहाँ से देखकर लिख लेना कौन कौन से हमने डिस्कस है वो डिस्कस किए, कौन कौन से बच गए, क्योंकि यहाँ से भी सवाल है वो सवाल आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। जयसमंद बांध है ये भी आप लिख दीजिएगा भाई। देखो जयसमंद बांध सिंचाई परियोजना तो अलवर में है, और जयसमंद और ढेबर झील आपका कहाँ पर है? उदयपुर, इस उदयपुर के अंदर स्थित है। तो ये आपको कंफ्यूज है, कंफ्यूज कर सकता है। जो भी आपको कंफ्यूजिंग लगे वो आप अलग से नोट डाउन है वो नोट डाउन कर लीजिएगा। तो अब अगला टॉपिक है, अगला टॉपिक डिस्कस करते हैं मित्रों। ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं होगी उम्मीद करता हूं ऐसा, और आप साथ साथ में लिखते चलेगा मित्रों।